Hello everyone, this is Shaheen, welcome to Vision Map. दोस्तों, jamia millia islamia, AMU और BHU के 2020 एंट्रेंस एग्ज़ाम्स के लिए जो स्टूडेंट्स प्रिपरेशन कर रहे हैं, ये वीडियो खास करके उनके लिए है। इस वीडियो में हम देखेंगे आज Indian History के बारे में। जो स्टूडेंट BA Honours History की तैयारी कर रहे हैं तो ये उनके लिए है Indian History, इसमें आज हम देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें मैं एक चीज़ क्लियर कर दूं, अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो B B A, B Com honours, B A honours economics और B A honours sociology, psychology और ज्योग्राफी, तो ये सारा कुछ करवा रहे हैं असद सर। ये सारा कुछ कवर करेंगे असद सर। और जो मैं कवर करवाऊंगी वो है B A, B A honours political science और BA Honours History, ये मैं करवाऊंगी। दोस्तों, ऑलरेडी इकोनॉमिक्स पर दो वीडियोस आ चुकी है, असद सर ने उस वीडियो को कवर किया है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो वो ज़रूर जा करके देख लें। और जो स्टूडेंट्स पॉलिटिकल साइंस एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं तो उस पर भी एक वीडियो आ चुका है, उसका सेकंड पार्ट आने वाला है। सेकंड पार्ट अभी नहीं आया है, फर्स्ट पार्ट आ चुका है। अगर आपने उसे नहीं देखा है तो आप जाकर ज़रूर देख लें। ये हमारा history का फर्स्ट वीडियो होगा, इसे भी हम पार्ट वाइज में शुरू करेंगे। और ये जो हम लोग तैयारी करवा रहे हैं, खास करके हम लोगों का फोकस है jmi, AMU और BHU के स्टूडेंट्स के लिए। तो अगर आप लोग 2021 एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो तो आप लोगों के लिए हम लोग सीरीज़ शुरू करें हैं हर एक सब्जेक्ट्स के लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा क्योंकि लास्ट में मैं कुछ क्वेश्चंस लेकर के आई हूँ इस वीडियो से रिलेटेड, जो भी मैं इसमें पढ़ाएंगे उससे रिलेटेड, और जो भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं एंट्रेंस एग्जाम्स में वो क्वेश्चंस हम लोग कवर करेंगे। और हम लोग एंट्रेंस लेवल पर यहाँ पर सीरीज़ शुरू कर रहे हैं, उतना डेप्थ में नहीं पढ़ना है, हम लोग सिर्फ एंट्रेंस लेवल पर यहाँ पर प्रिपरेशन करवा रहे हैं। तो अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हो एंट्रेंस के लिए तो आप लोगों के लिए ये वीडियो ज़रूर है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे, देखेंगे इस, इस वीडियो में हम Indian History, एंशिएंट इंडिया। तो एंशिएंट इंडिया में सबसे पहले आता है अर्ली मैन। हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं स्कूल के टाइम से अर्ली मैन के बारे में, तो यहाँ पर कुछ चीज़ें देख लेते हैं। इन सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं आता है, बट फिर भी एक बार देख लेते हैं। आप लोगों को ईयर्स याद रखते हैं इन सब चीज़ों में ज़्यादातर। The modern human Homo sapiens first appeared in Africa around 2 lakh years ago. सबसे पहले कहाँ पाया गया था होमो सेपियंस? वो पाया गया था अफ्रीका में लगभग 2 लाख साल पहले, और इंडिया में 70,000 साल पहले। नेक्स्ट पॉइंट है the early man in India use tools of stone रफली dressed by crude clipping. Early man जो भी उस वक्त यूज़ करते थे, जो भी औजार यूज़ करते थे, जो भी टूल्स, वो सारे पत्थर के होते थे। और जो ड्रेस पहनते थे वो क्रूड क्लिपिंग था, यानी कि क्रूड क्लिपिंग कह सकते हैं हम कच्चा कतरन, ओके, लाइक पत्ता वगैरह पहनते थे वो सब, और जानवरों के खाल वगैरह को पहनते थे। This period is therefore known as stone age. इस पीरियड को हम लोग स्टोन एज कहते हैं, which has been divided into the Palaeolithic और ओल्ड स्टोन एज। पैलियोलिथिक को हम लोग ओल्ड स्टोन एज कहते हैं, मेसोलिथिक को मिडिल स्टोन एज और न्यूलिथिक को न्यू स्टोन एज। आगे देखते हैं दी पैलियोलिथिक एज। आप लोगों को ये डेट याद रखना है, 5 lakh B C to 9000 B C, okay.
Palaeolithic age is also called the stone age. दोस्तों इस एज में ना बीसी वगैरह एडी वगैरह में आप बहुत सारे स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन होता है। अगर आप लोगों को वो अभी भी कन्फ्यूजन है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर के ज़रूर बताएं, मैं इसका स्केल पूरा आप लोगों को अच्छे से क्लियर कर दूंगी। अगर आप लोग चाहते हैं कि आप लोगों का ये, ये क्लियर हो जाए तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर के बताएं, मैं आपको बिल्कुल अच्छे से ये क्लियर कर दूंगी। नेक्स्ट है Robert Bruce Foote was the first to discover a Palaeolithic site in India. Robert Bruce Foote को father of Indian pre history भी कहते हैं, ये आप लोग याद रखिएगा, ये याद रखने वाली चीज़ है, father of Indian pre history Robert Bruce Foote को। नेक्स्ट है Homo sapiens first appear towards the end of this phase. Okay, next देखते हैं the Mesolithic age 9000 BC to 6000 BC. It was a transitional phase between the Paleolithic age and the Neolithic age. ठीक है ना, इसमें इंपॉर्टेंट ये है Adamgarh in Madhya Pradesh and Bagor in Rajasthan provide the earliest evidence for the domestication of animals. इसमें ये चीज़ आप लोगों को याद रखना है, Adamgarh in Madhya Pradesh and Bagor in Rajasthan. तो अ, सबसे पहले जो अ, जानवर वगैरह को पालना शुरू किया गया था तो इंडिया में यहीं से हुआ था। ओके, सबसे पहला पालतू जानवर कौन थे, ये क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहला पालतू जानवर था डॉग। आगे देखते हैं दी न्यूलिथिक एज, तो इसका टाइम पीरियड है 6000 BC to 1800 BC। Important Neolithic site in India include Burzahom, Mehrgarh, Daojali Hading, Chirand, Maski, Brahmagiri, Halur, Piklihal, Utnur, Nagarjuna Konda and Piyampalli. तो ये सारे प्लेस हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, आप लोग एक बार इसको ज़रूर याद करिएगा, इससे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं ऑब्वियसली। इन बुरजाहम, बुरजाहम जगह का नाम है, dogs were buried with their masters in their graves. Okay, उस पीरियड में ऐसा हुआ करता था, डॉग्स को बरीड किया जाता था, दफना दिया जाता था उसके मास्टर्स के साथ। और उस पीरियड में क्या था, उस एज में handmade pottery and use of potter wheels first appear during the Neolithic age. आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि व्हील पहले कौन सी एज में अपीयर हुआ था, ठीक है, और हैंडमेड पॉटरी वगैरह कौन से एज में आया था, तो आपको आंसर होना चाहिए न्यूलिथिक एज। ओके, नेक्स्ट है Mehrgarh in Balochistan is the oldest Neolithic site in India. ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आप लोग डेट याद रखिएगा, 7000 बीसी। मेहरगढ़ जो कि बलूचा, बलूचिस्तान में है, is the oldest Neolithic site. Okay, next देखते हैं चालकोलिथिक कल्चर, इसका भी पीरियड याद रखना है 1800 BC to 1000 BC। Chalcolithic, इसे हम न्यूलिथिक, चालकोलिथिक और स्टोन कॉपर फेज भी कहते हैं, स्टोन कॉपर फेज भी कहते हैं, ठीक है। चालकोलिथिक कल्चर को क्वेश्चन पूछा जा सकता है, स्टोन कॉपर फेज किसे कहते हैं या फिर न्यूलिथिक चालकोलिथिक किसे कहते हैं, तो चालकोलिथिक कल्चर को ही कहते हैं।
The end of the Neolithic period saw the use of metals. ठीक है, नियोलिथिक पीरियड में जो यूज़ होता था वो मेटल्स का यूज़ होता था। तो copper was the first metal to to be used. ठीक है ना, कॉपर जो है वो चालकोलिथिक कल्चर में यूज़ किया गया था। ये इंपॉर्टेंट है। The Malwa ware is considered the richest among the Chalcolithic ceramics. ये आप लोगों को याद रखना है, मालवा वेयर। ओके, नेक्स्ट है the people of Chalcolithic culture were the first to use painted pottery. Black and red pottery painted with white line design was most popular. Chalcolithic age में ये सारा कुछ शुरू हो गया था। पेंटेड पॉटरी लोग यूज़ करने लगे थे, ब्लैक एंड कलरफुल डिज़ाइन वाला पॉटरी वगैरह यूज़ करने लगे थे। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन आता है आप लोगों का मिडिल history से। ओके, एंशिएंट से उतना नहीं आता है, तो ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो मिडिल से पूछा जाता है, तो इसलिए हम लोग जल्दी जल्दी एंशिएंट को कवर करेंगे, उसके बाद मिडिल स्टार्ट करेंगे। ठीक है, जैसा मैंने बोला था कि कुछ क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे जो कि आ सकते हैं आपके एंट्रेंस एग्जाम्स में, तो उसको देख लेते हैं किस किस्म से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उसको देख लेते हैं हम लोग। The earliest cereals grown by man were, ठीक है, तो इसका जो आंसर है वो है वीट एंड बार्ली। नेक्स्ट है what did the primitive man learn first. सबसे पहले अर्ली मैन ने क्या सीखा था, प्रिमिटिव मैन ने क्या सीखा था सबसे पहले? तो हम सभी को पता है सबसे पहले उसने आग जलाना सीखा था। ये एक एक्सीडेंट था, हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं स्कूल बुक से, ये एक एक्सीडेंट था जिसकी वजह से आग जला था, तो तभी से उन लोगों ने आग जलाना शुरू किया। उसके बाद जो कच्चा मांस खाते थे वो लोग, उसके बाद पका कर खाना शुरू किया, धीरे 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 बहुत डेवलपमेंट हुई। ओके, नेक्स्ट है, इस किस्म से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, which of the following was used by the people of Mesolithic age. तो इसका आंसर होगा स्मॉल स्टोन टूल्स। जैसा मैंने बताया जितने भी टूल्स होते थे सभी पत्थर से बने होते थे, जो भाला वगैरह होता है वो सब कुछ पत्थर से बना होता था। अगला क्वेश्चन होगा what was the main occupation of Palaeolithic people. सबसे आ, उनका मेन ऑक्यूपेशन क्या था? तो उनका जो ऑक्यूपेशन था वो था हंटिंग एंड गैदरिंग फूड। ठीक है, हंटिंग करना और फूड गैदर करना। In which age the wheel was discovered, मैंने पहले ही बताया ये क्वेश्चन आ सकता है। ओके, तो इसका सही आंसर होगा option number A, Neolithic age. Next है what are the ancient language of India. तो इसका सही आंसर है पाली, संस्कृत, प्राकृत। नेक्स्ट है in which age the art of cloth weaving was started. कौन से एज में क्लॉथ वीविंग स्टार्ट हुआ था? तो ये हुआ था स्टोन एज में। ठीक है, अभी हम लोग स्टोन एज ही पढ़ रहे थे, तो ये स्टोन स्टोन एज में हुआ था क्लॉथ वीविंग वगैरह स्टार्ट। नेक्स्ट है who among the following is known as the father of Indian pre history. मैंने पहले ही बताया अभी थोड़ी देर पहले, तो इसका सही आंसर है रॉबर्ट ब्रू फूट। ओके, नेक्स्ट है question nine, what is the number of prehistoric rock shelters in Bhimbetka. तो इसका सही आंसर हो जाएगा 243। नेक्स्ट है who is called the father of Indian archaeology. ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप लोगों को याद रखना है। तो इसका सही आंसर है option number B, sir Alexander Cunningham. I hope guys आप लोगों को इस वीडियो में बहुत कुछ क्लियर हुआ होगा। अगर अभी भी कुछ डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर के मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं।
नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे आईवीसी यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो इसके नेक्स्ट पार्ट बहुत जल्द आएंगे। और तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Vision Map को आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब करें और वो बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हम लोग जो भी वीडियोस डालें वो अपडेट आप लोगों के पास तुरंत आ जाए। ओके, तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।